हलो फूडीज मेरा नाम अभीजीत है एंड वेलकम तू माई चैनल और मेरा यह जो वीडियो को सेग्मेंट का नाम है उसका नाम है हाउस्द टेस्ट और आज मैं ट्राइ करने वाला हूँ एक विदेशी स्नैक्स का इंडियन फ्लेवर पता नहीं कैसा लाएगा मैंने कभी ट् आस्ट ट्राइ करने वाला हूँ तो देखते हैं कॉन से स्नैख है इसका नाम है डोरीटो जोके एक्चुली नाचोज है ठीकि है नाचोज हमारे इंडियन स्नैक्स तो है नहीं यह अमेरिकन या श्पैनिश या मैक्सिकन कॉन सा स्नैक्स इरोन लो नाचोज है और इसका ज़ मेहम फ्लेवर। मैं आपको लोको आधा कि इंडियन वर्जन है इसका चाहिए पथा नहीं हो सकते इंडियन वर्जन हो ये पिकोड इंडिया में अगर वाहरे उन्हों कि इंडिया वाला उपलेवर लाना पड़ एक Springs मैं सोच जढ़ागा कि शाय इंडियन वर्जन है बड़ टेस्ट कांने के बाद बुता चलेगा कि नाच्वूस कांड़न फ्लेवर है या गया और का फ्लेवर है ट्राए करते हैं मैंने इसे पहले भी नाच्वी स्ट्राए किया है जो दूसरे दो फ्लेवर आते हैं इसके पीछे दिया हुआ है यह पर्पल वाला एंड रेड वाला अगर आप उस वीडियो में इंट्रेस्टेट है तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा आप उसको भी चेक कर सकते हैं लेट्स ट्राइ करते हैं मैं इसा एक्सपेक्ट कर रहे था वैसा नहीं है कि इंडियन वर्जन होगा तो जैसा कुर कुरे मैड एंगल वाला फ्लेवर आएगा वह नहीं आ रहा है पर कुछ भी नहीं आ रहा है बहुत बलेंड लग रहा हैं किसी किसी जिब मसाला जाब पड़ गया है तो उसमें फ्लेवर लग 세계 कुश में कम पड़ा है तो उसमें इसमें नहीं लग रहा है इतना खास नहीं है अगर मैं value for money की बात करो तो 20 रुपे का 44 ग्राम दिया हुआ है तो decent है 3, 3 rating is fair and taste wise 2 से ज़्यादा नहीं दे सकता मैं तो overall out of 10 इसके rating होती है मेरे हिसाब से 5 आपने अगर डोटोस का ये flavor try किया है तो आप मुझे comments में बता सकते हैं कि आपको ये flavor कैसा लगा और आप अगर इसको rating देना चाहेंगे तो आपकी rating किती रहेगी अगर आपको ये video अच्छा लगा तो मैंने house the taste वाले video series में बहुत सारे videos बनाए है मैं उसका जो playlist का link है वो मैं description में दे दूँँगा तो आप जाके उसको check कर सकते है I hope आपको वो भी सारे दूसरे videos भी अच्छे लेंगे और अगर आपको ये video अच्छा लगा है तो please hit that like button और मेरे channel को please subscribe कर दीजे मिला नम अभिजीत है and thank you so much for watching